नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जोधपुर शहर में कोरोना को नियंत्रित करने के लिए लगाए गए जन अनुशासन पखवाड़े के दूसरे दिन जन में अनुशासन कहीं भी नजर नहीं आया। नई गाइडलाइन के तहत सुबह 6 से 11 बजे तक यहां किराना, डेयरी और फल सब्जी की दुकानों पर भीड़ रही, बाकी दुकानें बंद रही, लेकिन शहर की सड़कों पर लोगों की भीड़ पहले के समान ही नजर आ रही है। शहर की सड़कों पर दौड़ते वाहनों को देखकर एहसास ही नहीं होता कि यहाँ लॉकडाउन लागू है। बीकानेर में मंगलवार सुबह कोरोना के चार नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। सोमवार को 1440 सैंपल की जांच हुई थी। इससे जाहिर है जांच करवाने वाला हर तीसरा चौथा व्यक्ति अब संक्रमित मिल रहा है। बीकानेर में पहली बार इतनी बड़ी संख्या में पॉजिटिव केस आ रहे हैं। जोधपुर में नई गाइडलाइन की अवहेलना करने पर ज्वाइंट एनफोर्समेंट टीम उत्तर ने चार प्रतिष्ठानों को सीज करने की कार्यवाही की है। नगर निगम आयुक्त उत्तर रोहिताश तोमर ने बताया कि नई गाइडलाइन के तहत कुछ प्रतिष्ठानों को तीन मई तक बंद रखने के निर्देश जारी किए गए हैं। इसके बावजूद गाइडलाइन के उल्लंघन पर त्रिपोलिया क्षेत्र में स्थित वंदना साड़ी सेंटर, मंडोर कृषि मंडी क्षेत्र में महालक्ष्मी ट्रेडर्स, हीरालाल डूंगरचंद और चतुर्भुज कालूराम के प्रतिष्ठान को सीज करने की कार्रवाई की गई। बीकानेर में देर रात हल्की बूंदाबांदी हुई। शहर के अलावा आसपास के गांवों में भी हल्की बूंदाबांदी होने से मौसम में ठंडक का एहसास हुआ। पश्चिमी विक्षोभ के चलते मौसम विभाग ने सोमवार की रात तीन बार आंधी और बारिश की चेतावनी जारी की थी। मौसम विभाग के अनुसार जैसलमेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, जोधपुर, नागौर, चूरू और हनुमानगढ़ जिलों में पश्चिमी विक्षोभ के चलते हवाएं 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती हैं। ऐसे में कुछ स्थानों पर गरज के साथ सामान्य बारिश हो सकती है। जोधपुर के संभागीय आयुक्त डॉक्टर राजेश शर्मा ने एनआईसी वीसी रूम से संभाग के जिला कलेक्टर्स, पुलिस अधीक्षक और अन्य अधिकारियों से वीसी के माध्यम से कोविड प्रबंधन व व्यवस्थाओं की समीक्षा की। संभागीय आयुक्त ने कहा कि अस्पतालों के सभी रिसोर्सेज को पूरा काम में लिया जाए। कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए सैंपलिंग पर लगातार जोर दें और घर घर जाकर सर्वे कर सैंपल लिए जाएं। बीकानेर के कोट गेट, फड़ बाजार, बड़ा बाजार, डागा बिल्डिंग के आसपास, सब्जी मंडी में अन्य स्थान जहां एक समूह में फल सब्जी की दुकानें लगती हैं, ये सब दुकानें अब से मंडी व संबंधित जगह पर 50% से ज़्यादा नहीं लगेंगी। दुकानों के खुलने व बंद होने का समय गृह विभाग की गाइडलाइन के अनुसार ही रहेगा। कलेक्टर नमित मेहता ने इस संबंध में आदेश जारी किए हैं। जलदाय विभाग के एसीएस सुधांश पंत व जल संसाधन विभाग के प्रमुख शासन सचिव नवीन महाजन ने इंदिरा गांधी नहर परियोजना से जुड़े जिलों में नहरबंदी के दौरान सुचारू पेयजल आपूर्ति करने के निर्देश दिए हैं। वे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इंदिरा गांधी नहर परियोजना से जुड़े जिलों के कलेक्टर्स और अधिकारियों की संयुक्त बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि संबंधित जिला कलेक्टर्स नहरबंदी के दौरान पेयजल संबंधी व्यवस्थाओं की निरंतर मॉनिटरिंग करें ताकि लोगों को किसी प्रकार की परेशानी नहीं हो।
इंदिरा गांधी नहर परियोजना से जुड़े जिलों में नहरबंदी के दौरान शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में टेल एंड तक सुचारू पेयजल आपूर्ति के लिए पीएचईडी एवं जल संसाधन विभाग के अधिकारियों को सतत समन्वय के साथ कार्य जारी रखने के निर्देश राज्य सरकार ने दिए हैं। जलदाय विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव सुधांश पंत एवं जल संसाधन विभाग के प्रमुख शासन सचिव नवीन महाजन ने वीसी के जरिए नहरबंदी कार्यक्रम की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि संबंधित जिला कलेक्टर्स नहरबंदी के दौरान पेयजल संबंधी व्यवस्थाओं की निरंतर मॉनिटरिंग करें ताकि लोगों को किसी प्रकार की परेशानी नहीं हो। जोधपुर जिले की बाप पुलिस ने फर्जी दस्तावेजों से सरकारी मुआवजा लेने के आरोपी को गिरफ्तार किया है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक अनिल कयाल ने बताया कि नेवा गांव के भाखाराम को धोखाधड़ी के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। कोविड 19 के रोगियों को दिया जाने वाला रेमडेसिविर इंजेक्शन की भारी किल्लत हो गई है। बाजार में ये इंजेक्शन नहीं मिलने के कारण प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भर्ती रोगियों के लिए समस्या खड़ी हो गई है। उधर पीबीएम हॉस्पिटल में भी स्टॉक खत्म होने को है। कोरोना रोगियों की बढ़ती संख्या के कारण सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी रोगी बढ़ने लगे हैं। शहर के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जीवन रक्षा, गोविंदम, कोठारी, डीटीएम और एमएन हॉस्पिटल में कोरोना के 50 रोगी भर्ती हैं। इनमें से 35 को रेमडेसिविर की जरूरत है। जोधपुर जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष एवं जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने निजी चिकित्सालय प्रबंधन के लिए कमेटी का गठन किया है। जिला कलेक्टर के आदेश के तहत कमेटी में जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी इंद्रजीत यादव प्रभारी अधिकारी होंगे। जोधपुर के जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष एवं जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह के निर्देशानुसार जोन शास्त्री नगर, जोन मसूरिया एवं जोन बीजेएस के 20 क्षेत्रों को कंटेनमेंट जोन घोषित किया गया है। राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के निर्देशानुसार नालसा 10 योजनाओं में एक योजना एसिड हमले के पीड़ितों के लिए ऑनलाइन कानूनी जानकारी दी। प्राधिकरण के पैनल अधिवक्ता अशोक कुमार जोशी द्वारा वेबेक्स के माध्यम से जानकारी दी गई। जोधपुर शहर में बढ़ते कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए नगर निगम दक्षिण की ओर से चलाए जा रहे जन आंदोलन अभियान के तहत लगभग 2600 मास्क वितरित किए गए। वहीं कोरोना गाइडलाइन की अवहेलना करने पर 35 चालान बनाकर 4500 रुपए की जुर्माना राशि वसूल की गई। उमेद उद्यान में नौ देवियों को प्रसन्न करने के लिए नौ दिन तक लगातार नौ वृक्ष लगाने के अभियान के तहत आज चामुंडा माता का पसंदीदा चमेली फूल का पौधा लगाया गया। पौधा नवलनाथ मठ के महंत अशोकनाथ के सहयोग से लगाया गया। इस मौके पर एडवोकेट विजय शर्मा ने मास्क वितरण कर सभी को शुद्ध रबड़ी की प्रसादी भी खिलाई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।